नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी का और मैं हूँ आपके साथ प्यामंदीप आप मुझे निज्जेटीन यूपी उत्राखन के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं और आज हम बात करेंगे दिल्ली की सियासत की और मेरे साथ में इस वाक्त आउटपुट है प् परचा में रहा अब आतिशी को मुख्यमंत्री बना दिया है तो इससे बीजेपी के लिए कितनी बड़ी चुनौती आने वाले एलेक्शन में होने वाली है देखे आमन दो हजार पच्चीस के सुरुवाती तीन-चार महीनों में दिल्ली में एलेक्शन होने वाले हैं यह से तीन-चार मुद्दों को एक साथ वो सुल्जा सकते हैं पहली चीज कि आतिसी को दिल्ली का प्रभार देके दिल्ली का मुख्यमंत्री बना के अरविंद केजरिवाल ने अपने आपको दिल्ली की जो लोकल पॉलिटिक्स है जिसमें वो डे-to-day इवेंट्स में इंवाल् रहते थे या जो उनके सीनियर कलीक्स हैं मनीश सिसोदिया, संजय सिंगो गरा तो आतिसी के पास कारेभार चला गया अब ये लोग बिल्कुल फ्री हैं तो अरविंद केजरिवाल मनीश सिसोदिया जैसे जो सीनियर लीडर्स हैं ये पार्टी के नेशनल लेबल पे विस्ता जो एक छवी बन रही थी और बीजेपी उसको भुना भी रही थी कि भाई आम आदमी पार्टी जो है वहां महिलाओं के साथ बचलू की है वो काफी चर्चा में रहा था आपने देखा भी होगा और दर्सों ने भी देखा होगा उस समय तो एक उस डेंट को साफ करने की आतीसी को बनाने के बाद अरविंद केजरिवाल मतलब इस बात को लेके निस्षिंथ हो सकते हैं कि आतीसी कोई बगावत नहीं करेंगे आतीसी पार्टी को हाईजैक नहीं करेंगे लब किसी के लिए भी जो खास्त दौर पे इस तरह की पार्टियां है उनको सबसे ज़्या अर्विंद केजरिवाल मतलब इस बाद आतीसी के पास एक थोड़ा सा अनुभव भी आ गया है कि कैसे अडमिस्टरेशन चलाया जाता है और कैसे मतलब चीज़न डील की जाती है अब ये अरविंद केजरिवाल का जो ये पूरा मतलब वेल प्लांड चक्रव्यू इसको कही है ये बीजेपी के लिए मतलब थोड़ा बीजेपी में हड़कम तो है अब बीजेपी में हड़कम है तो बीजेपी इसको मतलब कैसे काउंटर कर सकती है उसके लिए एक जो मतलब जो चीज समझ में आ रही है, कि देखिये, दिल्ली बीजेपी में एक लीडर्सिप क्राइसिस का फेज है, तलब कोई ऐसा करिस्मेटिक लीडर्सिप दिल्ली प्रदेश बीजेपी में नहीं दिख रहा है, जो जिसको चुनाओ में, मतलब जिसके चेहरे पर दाव लगाया जा हैं, लेकिन दिल्ली में आखिर कौन? ये एक सवाल बीजेपी कैडर्स और इन सब में भी जा रहा है, तो आतिसी के काउंटर के लिए बीजेपी के पास एक तुरूप का इकका साबित हो सकता है, मासुरी सुराज का चेहरा, मासुरी यंग हैं, आतिसी मारलिना की तरह, एनर और एक प्लस पॉइंट है, जो आतिसी के पास नहीं है, कि इनको सियासत विरासत में मिली है, फ्रम दे वेरी बिगनिंग, बासुरी मतलब एक सियासी परिवार में पैदा हुई हैं, और बचपन से, मतलब अपनी मा सुस्मा सुराज को देखती आई हैं, और कहीं न कहीं सु बासुरी सुराज ने जब लोगसभा की सपत ली थी, लोगसभा सदसता की संस्कृत में सपत ली थी, उस समय हम लोगों ने भी वो किया था, मतलब मुझे याद है जब सुस्मा सुराज ने पहली बार जब 96 औ 98 में जब लोगसभा की सदसता की सपत ली थी, संस्कृत में ल अगर बांसुरी को आगे लाती है तो आतीसी का एक अच्छा काउंटर कर सकती है बीजेपी यानि कि सुष्मा स्वराज को जो फालो करते हैं या उनके जो वोटर्स थे वो आपको लगता है कि फिर यहाँ पर शिक्र हो सकते हैं यह भी एक बीजेपी को फायदा मिल सकता है बिलकुल देखेबा अर्विन केजरिवाल जब तक जेल में रहे उन्होंने कुरसी नहीं छोड उसके पीछे उनकी अपनी कुछ स्ट्राटेजी थी जिस पर वो काम कर रहे थे और उन्होंने वहीं से गब इंटरन किया है वर्चुली अर्विन केजरिवाल की सहमती के बिना कोई फैसला नहीं लिया जा सकता था उस समय और वही हुआ लेकिन जेल से आने के बाद अर्वि में इनकी सरकार है कई राजियों में इनोंए अपनी अच्छी चाप छोड़ी है अच्छे वोट मिले हैं इनको तो अब अगले साल भी कई स्टेट्स में एलेक्संस हैं अभी हर्याना और जमुकस्मीर में एलेक्संस हो रहे हैं इसके अलावा आपको अगले साल शुरुआती में ही दिल्ली में एलेक्संस हैं बिहार में एलेक्संस होने वाले हैं अगले साल के आखर में और कई राजियों के चुना यानि आपदा में अफसर उन्होंने तलाश लिया है आज उनका एक स्टेटमेंट आया जहाँ पर उनका कहना था कि आम आदमी पार्टी के बिना हर्याना में कोई भी पार्टी सरकार नहीं बना सकती आप यहां पर विस्तार की भी बात कह रहे हैं क्या आपको लगता है कि हर्य हर्याना में उतनी मजबूती के साथ में आमादमी पार्टी चुनाव लड़ेगी और जीतेगी कि गठबंदन के बिना किसी भी पार्टी का सरकार बनाना मुश्किल होगा। यह कहना अभी थोड़ी जल्दबाजी होगी कि आमादमी पार्टी किंग मेकर की भूमिका में होगी या सत्ता कि चाभी आमादमी पार्टी के हाथ में होगी। पुश्किल घड़ी में आतिशी ने पार्टी का साथ नहीं छोड़ा। वो भी एक बड़ा फैक्टर निकल कर सामने आया। अब जब आतिशी को मुख्यमंत्री बना दिया है आप करें अर्विन केश्रिवाल बाकी पूरे विस्तार पर फोकस करेंगे तो ऐसे में क्या पार्टी पहले के मुकाबले और ज़ादा मजबूत हो जाएगी। क्योंकि अभी इलेक्शन है तो फोकस कहीं पर रहता है हर पार्टी यही कोशिश करती है कि वो आम जनता तक पहुँचे और अपनी पार्टी को और ज़ादा मजबूती के साथ में जनता के सामने हैं। बिल्कुल देखिए कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जब मतलब इमर्ज होती है तो हर पॉलिटिकल पार्टी का यह मकसद होता है कि वो सत्ता में आए एक ना एक दिन। और अरविंद केजरिवाल की आम आदमी पार्टी को आप अगर देखें उसका इतिहास आपको याद होगा कि भाई पार्टी बनाने के साल दो साल के अंदर वो सत्ता में आ गए तो यह बहुत बड़ा अचीवमेंट है ठीक है कि आप दिल्ली के सत्तर विदान सभा वाले स् वोट बटो रहा है आपने गोवा में वोट बटो रहा है आपने उत्तर प्रदेश में किसमत आजमाने की प्लानिंग की आप वहां आए तो यह सारी चीज़ें यह तो भाई किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का अंबिशन होता है और इसमें कोई बुराई नहीं है हाँ यह ज लेकिन आजकल एक चलन बढ़ गया है कि जब भी कोई सीएम पच छोड़ता या फिर किसी और को कुरसी मिलती है कोशिश यही की जाती है कि किसी ऐसे चेहरे को उस कुरसी पर बैठाया जा सके जिसकी खुद की पहचान जादा ना हो लेकिन यहां पर हम देखे आतिशी की साथ में जिम्मेदारी के साथ में सारी जिम्मेदारिया ने भाएं लेकिन वो एक मजबूत कैंडिडेट पहले से थी तो ऐसे में क्या अर्विंद केजरिवाल के लिए आपको लगता कि चुनावती बढ़ नहीं देखे यह मतलब इसमें आप यह कहें कि अर्विंद केजरि कि नौबत आई इडी ने जब उनको गिरफतार किया तो हेमन सोरेन ने बिलकुल अपने एक पपेट सीएम को पपेट को सीएम पोस्ट पे बिठाया और जेल से बाहर आते ही उन्होंने वापिस उनको उतारा और खुद काभीज हो गए सत्ता पे अर्विंद केजरिवाल के अर्विंद केजरिवाल चाहते तो अपनी परिवार से अपनी पतनी को जिन्होंनों मोर्चप मतलब अर्विंद केजरिवाल के जेल जाने के बाद कई पबलिक अपेरेंस उनकी हैं और काफी सपोर्ट भी था पार्टी के नेताओं का भी सपोर्ट था उनको अर्विंद केजरिवाल को भी बागडोर दे सकते थे लेकिन यहां पर अर्विंद केजरिवाल ने आपने एक भरोसे मन लेकिन दिल्ली जहां पर प्रधान मंतरी भी रहते हैं बड़े बड़े चहरे रहते हैं वो दिल्ली जीतने में बार बार नाकाम साबित होती है तो अब आपको क्या लगता है कि बीजेपी के लिए पहले के मुकाबले थोड़ी से मुश्किले और जादा बढ़ने वाली है और अगर वो बांसरी स्वराज को टिकेट देती है तो पार्टी कितनी जादा मजबुत हो सकती है टिकट देने का तो सवाल नहीं है अभी ना मैं बात कर रहा हूँ कि चेहरे को भाई बांसरी दिल्ली की रहने वाली हैं दिल्ली की पूरू मुख्यमंत्री सुस्मा सुराज की बेटी हैं दिल्ली से उनका एक अपना कनेक्ट है ये सारी चीजें एक तरफ हैं दूसरा जो आप कई फैक्टर्स थे सबसे बड़ा फैक्टर जो उस समय समझ में आया था वो प्याज की बढ़तिक कीमत थी जिसने बीजेपी को दिल्ली की सत्ता से बाहर किया उसको लागातार तीन टर्म स्रीला दिक्षित मुख्यमंत्री रहीं कॉंग्रिस की सरकार कॉंग्रिस के बाद आ अब काफी जागरूप हो गया है वोटर्स को यह पता है कि मेरे इस वोट से कौन सी सरकार बनने वाली है क्या मुख्यमंत्री चुना जाना है या प्रधान मंत्री चुना जाना है तो वोटर्स यह समझते हैं और आज भी आप दिल्ली के लोगों के बीच अगर सर्वे करें तो यह वाकई आशरे की बात है कि साथ की साथ लोग सभा सीट बीजेपी को आती है लेकिन सत्तर में से संट्ट विधान सभा सीट हैं आम आदमी पार्टी को आती हैं तो यह वोटर्स के मतलब क्लियर माइंड सेट क्लियर कॉंसेट का एक सबसे बड़ा एक जाम पर यहां प अब है अब है ट्म आप अब है अब है ट्म आप है लेकिन कि अ अबरे लगाता जारी